Assalamualaikum अदीबा की रसोई में आपका स्वागत है तो आज हमने बनाया है मलाई चिकन जो बहुत ही जादा डिलिशिस बनता है और इसके साथ अगर आपको गर्मा गरम लच्छा पराठा मिल जाए तो आहहा क्या टेस्ट आता है इसको खाने का चलिए फिर अदीबा की रसोई में और देखिए कि हमने ये मलाई चिकन कैसे तयार किया है एकदम रेस्टरॉंट स्टाइल इसकी ग्रेवी होती है बहुत ही जादा सिल्की और स्मूध आईए देखते हैं मलाई चिकन बनाने के लिए अधिकन चीजों के जरत लगेगी तो यहां पे हमने हाफ केजी चिकन लिया है और यहां पे हमने हाफ कप दही लिया है चार टेबल स्पून डूद के उपर के जमी हुई मिलाई आप चाहें तो फ्रेश क्रीम ले सकते हैं यहां पे 1.25 q. गरम मसाला 1च. यह hole अधिकन मिर्चों का पाउडर है smellsवालाई जिसे सपेद दखनी मिर्च की अधिया तो 1 टी स्पून यह स्पेशल मलाई चिकन का मसाला हैं- इस तरह से यह 1 टी स्पून हमने यहां पे काली मिरच ली है और यहां पर एक टी स्पून लिया है हमने जीरा और यहां पर पांच सूखी लाल मिर्चे ली है और यहां पर हमने एक टेबल स्पून लिया है धनिया का तो चलिए फिर मलाई चिकन बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें आपको जिखायते हैं इनको ड्राय रोस्ट करना है ताकि इनका सारा मॉइस्ट्री चला जाए और पीसने में भी असानी हो जाएगी बस इसको एक दम लो फ्लेम पे एक से दो मिनिट के लिए हम इसे ड्राय रोस्ट करेंगे इसमें अच्छा सा अरोमा आने लगा है बस हमारे मसाले पे ड्राय रोस्ट होगे अब हम इसे एक प्लेट पर निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के बाद दर दरा सा पीस लेंगे यहां पे हमने एक तान रख है इसमें हन्रिड ग्राम ऑल डाला है और यह एक यू बडर का ड इसमें हाई फ्लेम पर देखिए प्यास हमारी अच्छे से भूंगे आप देख सकते हैं तब कलर भी चेंज हो गया है बस इस स्टेच पर हम अपना सारा चिकन डाल देंगे एक टीस्पून नमग जाग देंगे और एक चमच अज़ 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 दाल देंगे एक चमच स्टेच का अमने मैंच था हमें भी ऐसलिगत से उसमें एक तर नहां है अच्छे से मिगाए तो बेकिया करने के पादी हम थारेम के oh d May 80% तेंडर नहीं हो जाए चिकन हमारा गल गया है और आप देख सकते हैं पानी इसका ड्राय हो गया है अब हम इसमें गया करेंगे जो आपको दिखाया था काजू का पेस्ट यह डालेंगे और साथ में आपको क्रीम दिखाई थी यह डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करें अज़ए और साथी ए गरम मसाला दालेंगे यह डो टी स्कूल कसूरी मेति टाल देंगे इनको भी डाल के अच्छ से मिक्स ने और अच्छे से भूनना एँ सो जीज़ने बूनी शारी चीज्य़ने अच्छे से भून गई आइँ दे चीजे ऑन प्सपूर्त यह डूल का प्रवाभी से ही इसके ग्रेवी कितनी जादा सिल्की और स्मूद लग रही है एकडम मलाई जैसे अगेन अब हम इसको कवर करके लो फ्लेम पे पांच मिनट तक कुप करेंगे आप चाहिए तो इसे ऐसे भी सर्फ कर सकते हैं लेकिन इसका जो स्पेशल तड़का है जो हम लगाने वाले है उससे और भी जादा इसका टेस्ट बढ़ जाता है तो ग्यास की फ्लेम को अफ कर देते हैं चलिए इसका तड़का प्रिपेर कर लेते हैं एहां पैन में हमने इसको अचिकन स्वार काटा हैं और यह थोड़ी की खरीवर इनको थोड़ा साध्रांस्वूसियंग होने तक एक तक फ्राइ करेंगे तक एह थोड़ी सॉफ्ट हो जाएं लेन हम इसे अपने चिकन में आड़ करेंगें तक एह दिखिए न अब हमारे ने प्राइ हो गई हैं तड़के से इस तड़के से इसका तेस्ट जैसे कि आपसे का बढ़ जाता है बहुत जादा तो आप इसे जरूर लगाईएगा तड़का चाहे तो आप वैसे भी इसे सर्फ कर सकते हैं तो बस अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे तो यह देखिए हमारा मलाई चिकन बन करके एक तम तयार है और देखिए कितना जादा यह प्यारा लग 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 तो आप अपसे जरूर करिएगा बहुत हलके मसालो से बनता है यह तो आपको हमारे यह मलाई चिकन की रेसिपी अची लगी होगी तो प्लीज आर वीडियो को तो सब्सक्राइब किये बिना मत जाएगा तिल दन अपना खयाल रखिए दुआउ में आज रखिएगा अल्ला हाफिस